सेमसंग एस टैन इए आटो कॉल रेकॉर्डिंग नोट वर्किंग प्रॉब्लेम नमस्कार दोस्तों सवागर अब सभी का तिकिराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा दोस्तों केसे आप जो है अपने डिवाइस में आटो रेकॉर्ड सेटिंग किया हुआ है फिर भी काम नहीं करें तो उसका ब्यालक सॉलूइशन होगा अगर आपको सेटिंग सही तरह किसी करना नहीं आते उसका भी सॉलूइशन आपको इसी वीडियो के अंदर पर मिल जाएगा ठीक है तो आटो कॉल रेकॉर्डिंग के किजे सेटिंग और सॉलूइशन दोस्तों में आपको यहाँ पर दोनुए बताने वाला हो सही तरह किसे सेटिंग करना है किसे सॉलूइशन करना है उसके बाद जाके सॉल्फ हो जाएगा आपका प्रॉब्लम वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्र वीडियो शूरू करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले तो करना क्या है अगर आप को कूप प्रॉब्लम आरहे तो आप बहुत अब दोस वाइज सैंसरी और आप के सेटिंग करते हें जबाद से करें ठीक है phone service तो यहाँ पर phone option है तो इसमें आपको click करके जाना है and then आप जो है दोस्तों यहाँ पर जाए storage में clear data पर click करके okay कर देना और इसका data को clear कर दीजिए जैसे data clear होगा आप बेक करें बेक करने के बाद दोस्तों आप अपने call setting को open कीजिए three dots में click करके आप call setting पर जा सकते हैं and then दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेगा कुछ इस प्रकर का interface ठीक है तो यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना होगा आप record call के अंदर पर जाए यहाँ पर आप record calls ठीक है auto record calls तो यह option आप इनेबल कर दीजिए तो यह option को इनेबल जिससे आप करोगे तो आपका auto call recording on हो जाएगा तो एक बार आप दोस्तों try करके देखिए ठीक है record करने के कोशिश करें तो इतने में दोस्तों आपका problem जो है solved हो जाएगा definitely क्योंकि दोस्तों हमने solution के साथ सेटिंग कर दिया है तो चेक करके देखें अगर problem solve हो जाता है ठीक है अगर अभी भी दोस्तों आपको problem आ रहा है तो जाएए अपने सेटिंग पर और यहाँ पर आपको on करना है general management स्क्रॉल डाउन करें reset के option पे जाए reset all setting पर क्लिक करके सारे सेटिंग को यहाँ पर reset कर डीजे mobile pattern password जो भी है उसको भर दीजे और सारे सेटिंग को एक बार reset करके दुबारा से try करके दीखी ठीक है अगर इससे काम बन जाते है problem solve हो जाता है तो अच्छी बाद है फिर भी दोस्तों मान लिजिए problem आपको आ रहा है ठीक है इतना solution किया फिर भी आपको problem आ रहा है तो फिर आप क्या कर सकती है तो दोस्तों मैं आपको सजेक्स करूंगा mobile software update करें ठीक है mobile software अपडेट करें लेटेस वर्जिन पर mobile software अपडेट करने के बाद दोस्तों इस तरह का जो प्रॉब्लेम्स रहते हैं completely fix हो जाते हैं ठीक है तो आपको mobile software भी अपडेट करना होगा और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप क्या कर सकते आप ठट पर्टी आप्लिकेशन भी डाउनलूड कर सकते हैं जैसे कि कॉल रेकोर्डिंग का यहाँ पर आप्लिकेशन नहीं होते ऐसा ठीक है तो यहाँ पर आप सिंपली टाइप किजिए तो आप इसको भी जो है यूज कर सकते हैं तो इस तरह के से आप अपने प्रॉब्लिम को fix कर सकते हैं उम्हीद करते दोस्तों वीडियो आपको पसने कि यहम झासे कर दोचेशन टोस्ते हैं पने किया दोस्तों बचल्डिंग कर्या यहाँ था वराई और व्हाँ दोस्तव घच्छ यहाँ अमूज को सी선 में ब़धे Deputy Probable